ये है मेरे पास निकॉन का डी पिचहत्तर सौ कैमरा। फ्रेंड्स, आज मैं जब इसमें फ़ोटो शूट कर रहा था तो इसमें एक प्रॉब्लम आ गई थी तो मैं वह प्रॉब्लम आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। प्रॉब्लम ये है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जब मैं फ़ोटो ये ऐसे क्लिक कर रहा हूँ तो ये फ़ोटो दिखना चाहिए कि कौन सा फ़ोटो हमने शूट किया था और ये आ, कैमरे में कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही है, इस वजह से ये फ़ोटो क्लिक करते ही डिस्प्ले पे फ़ोटो नहीं आ रहा है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पर आप जैसे इसको प्रेस करेंगे, यहाँ पर प्रेस करेंगे, प्रेस करने के बाद आप ये अभी फ़ोटो लिए थे मैंने जो देख सकते हैं और ये पहले के फ़ोटो हैं। अब इसको ठीक कैसे करेंगे आप, जैसे इसको क्लिक कर रहे हैं वापस ये आ रहा है। इसको ठीक करने के लिए आपको यहाँ पर मेन्यू पर जाना पड़ेगा। जैसे आप मेन्यू पर जाएंगे, मेन्यू पर जाने के बाद यहाँ पर ये फर्स्ट वाला ऑप्शन है, ये प्लेबैक मेन्यू, यहाँ पर आ जाना है। प्लेबैक मेन्यू पर आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए Image Review यहाँ पर आ जाना है। Image Review पर आपको यहाँ पर अगर ऑफ हो रहा है तो आप इसे यहाँ से ऑन करेंगे। जैसे आप ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैं फोटो क्लिक कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं फोटो क्लिक करने के बाद वापस ये डिस्प्ले पे शो होने लग गए। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।